आज मैं बना रही हूँ नवरात्रा स्पेशल में sabudana vada. इसे बनाना बहुत ही आसान है। मैंने साबूदाने को चार से पाँच घंटे के लिए अच्छे से भिगो के रख दिया था। काफ़ी अच्छे से भीग चुके हैं ये। एक दाना मैं आपको बता रही हूँ तोड़ के, ये देख सकते हैं अच्छे से मैश हो रहा है। बस यही निशानी है कि sabudana अच्छे से भीग गया है। अब मैं ले रही हूँ यहाँ पे आधा कप मूंगफली, ये रोस्टेड मूंगफली है। इसे दरदरा करके यूज़ में देना है। आप चाहें तो मिक्सी में भी इसे दरदरा कर सकते हैं। मेरे पास में एक कटर है, इससे बहुत आसानी से ये दरदरा हो जाएगा और बहुत जल्दी होता है। और ये ये कटर काफ़ी सारी वेजिटेबल्स को कट करने में भी बहुत हेल्प करता है और बहुत जल्दी होता है इसमें। तो ये देखिए, बस इतना ही हमें दरदरा करना है मूंगफली को और अब इसे हम डाल देंगे इसके अंदर। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, मूंगफली डालने के बाद में इसे अच्छे से एक बार मिक्स कर लेना है, क्योंकि हमने पहले इसके अंदर और कुछ नहीं मिलाया है तो आसानी से मूंगफली इसके साथ मिक्स हो जाएगी। बस, और अब हम ले रहे हैं यहाँ पे तीन बॉयल आलू और इसे हम ग्रेटर से ग्रेट करके डालेंगे। आप चाहें तो हाथों से मसल के भी डाल सकते हैं। आलू को जब हम ग्रेट करके डालते हैं तो मिलाने में बहुत आसानी हो जाती है और जब इसके हम वड़े बनाएँगे तो वो भी बहुत परफेक्ट बनेंगे। काफ़ी सारे ऐसे पराठे हैं जो मैंने आपको बताए हैं, जैसे पत्ता गोभी का पराठा है, फूल गोभी का पराठा है, तो इस तरीके का जो ग्रेटर है वो बहुत ज़्यादा काम आता है। तो बस हमने आलू को ग्रेट कर लिया है और अब हम इसके अंदर मिलाएँगे बाकी सारी चीज़ें। तो सबसे पहले मैं डाल रही हूँ बारीक कटा हुआ हरा धनिया, अच्छी क्वांटिटी में डालना है। इसके बाद में हरी मिर्च दो बारीक कटी हुई, और अगर आप तीखा कम पसंद करते हैं तो कम डालें। इसके साथ में डाल देंगे अदरक, कद्दूकस किया हुआ है, आप चाहें तो बारीक कट करके भी डाल सकते हैं। अब हम डाल देंगे इसके अंदर काली मिर्च, जिसे मैंने दरदरा कूट लिया था, उसे डाल देंगे। बहुत अच्छा लगता है इसके अंदर इसका फ्लेवर। अब डाल देंगे इसमें नमक, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। और हम यहाँ सेंधा नमक यूज़ कर रहे हैं तो हल्की सी डलियाँ रहती है, तो आप इस तरह से हाथों से प्रेस करके डली को निकाल लें इस तरह से। और अब हम डाल रहे हैं इसके अंदर लाल मिर्च पाउडर। हमारे यहाँ पे तीखा बहुत पसंद करते हैं तो इसीलिए हम तीखा डाल रहे हैं। आप चाहें तो डालें, वरना इसे स्किप भी कर सकते हैं, क्योंकि हमने हरी मिर्च डाल रखी है इसके अंदर। अब इसके अंदर डाल देंगे एक चम्मच नींबू का रस और फिर से मिक्स करना है अच्छे से। एक बार मिक्स करने के बाद में आप चेक कर लें कि ये प्रॉपरली आपके बाइंड हो रहे हैं। जैसे कि हम वड़े बनाते हैं उस टाइप से अगर बाइंड हो रहे हैं तो ठीक है। अगर आपको थोड़ा लूज़ लग रहा है कि हम जब वड़े बना रहे हैं तो वो थोड़े स्टिकी हो रहे हैं, तो आप इस टाइम में ऑयल लगा लें अपने हाथों में और फिर उसकी वड़े बनाएं। और एक और मैं टिप देना चाहती हूँ कि अगर आपको और ज़्यादा स्टिकी लग रहे हैं तो आप इसमें सिंघाड़ा या राजगिरा दोनों के आटे का एक एक चम्मच डाल दें, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेंगे, कुरकुरे भी बनेंगे। मैं यहाँ पे स्किप कर रही हूँ, पर मैं रोज़ डालती हूँ घर में और वो बहुत अच्छे बनते हैं। तो बस इस तरह से वड़ा बनाना है, बिल्कुल क्रैक्स नहीं रहना चाहिए इसके अंदर, क्योंकि जब हम फ्राई करते हैं तो वो फटने का डर रहता है। तो इस तरह से फटाफट से हम वड़े बना के तैयार कर लेंगे। बस हाथ में लेना है, हल्का सा ऑयल लगाना है और इस तरह से गोल घुमाते हुए जल्दी से वड़े बना के तैयार कर लेने हैं। ये देखिए, हमने इतने सारे वड़े बना के तैयार कर लिए हैं और साइड में हमने रख दिया है गरम ऑयल को और आप देख सकते हैं कितने परफेक्ट बने हैं, बिल्कुल अच्छे से बाइंड हुए हुए हैं। तो जल्दी से इन्हें करते हैं फ्राई। बस यहाँ हमें ध्यान ये रखना है कि गैस का जो फ्लेम है उसे हाई पे ही रखना है, क्योंकि जो ये sabudana vada है वो बहुत ज़्यादा चिपचिपे हो जाते हैं जब हम इन्हें मीडियम फ्लेम पर फ्राई करते हैं तो। तो इसे जल्दी से और अच्छा सा कुरकुरा होने तक फ्राई करना है और एक बार में हमें जल्दबाजी नहीं करनी है इसे पलटने के लिए। जब तक हो सके हल्का सा इसे ड्राई होने दें, हमें ऊपर से दिख जाएगा कि हल्का सा ये फ्राई हो चुका है। ये देखिए थोड़ा थोड़ा सा इस तरह से हम करची से इसके ऊपर ऑयल डाल देंगे और फिर धीरे से पलटना है इसे। आप देख सकते हैं हल्की सुनहरे होने लग गए हैं। sabudana vada बनाना बहुत ही आसान है और इसे आप कोई भी बना सकता है। बस थोड़ी सी चीज़ों का ध्यान रखना है, जैसे कि आपको साबूदाना अच्छे से फूले हो, अच्छे से भिगोए हुए हो और उसके अंदर चिपचिपाहट हो तो आप थोड़ा सा आटा डाल दें और उसके बाद में उसकी अच्छे से बॉल्स बनाएँ जिससे कि वो फटे नहीं, क्रैक्स नहीं होने चाहिए बॉल्स में। और जब भी फ्राई करें तो फ्लेम हाई रहनी चाहिए बस। और इस तरह से अगर आप बनाएंगी तो सभी आपकी तारीफ़ किए बिना नहीं रह पाएंगे, इतने ही टेस्टी बनते हैं ये sabudana vada. तो आप देख सकते हैं एक बार हमने पलट दिया है, अब इसे और अच्छे से फ्राई होने देंगे, उसके बाद ही इसे पलटेंगे। साबूदाना की खिचड़ी या sabudana vada या जो भी साबूदाने की चीज़ है अगर आप बनाते हैं और उस समय कोई परेशानी आती है तो आप मुझे ज़रूर कमेंट करें। मैंने जब साबूदाने की खिचड़ी शेयर करी थी तो मैंने आपको बताया था कि हमें किस तरह से साबूदाना को भिगोना है जिससे कि वो बहुत अच्छे से भीगे, खुले खुले से एकदम फूले फूले से हो जाए। साबूदाना जब तक अच्छे से खिला खिला नहीं होता है तब तक उसकी न तो खिचड़ी अच्छी लगती है, न उसके वड़े अच्छे लगते हैं और न ही उसके चीले अच्छे बनते हैं। तो इसलिए इस बात का ज़रूर ध्यान रखें। बस हमने फ्राई कर लिए हैं वड़ों को और आप देख सकते हैं काफ़ी क्रिस्पी हो चुके हैं। बस निकाल रहे हैं इन्हें बाहर और आप चाहें तो इसे टिश्यू पेपर पे निकाल सकते हैं ताकि इसका ज़्यादा एक्स्ट्रा ऑयल जो भी है वो निकल जाए। बस इसी तरह से सारे वड़े बना के हमें तैयार कर लेने हैं। बहुत जल्दी बन जाते हैं और बहुत क्रिस्पी बनते हैं। इसे आप चटनी के साथ, दही के साथ, किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। मैं यहाँ इसे चटनी के साथ सर्व कर रही हूँ। तो ये रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे ज़रूर बताएं और अपने प्यारे प्यारे कमेंट्स हमें ज़रूर भेजें। इस रेसिपी को घर पे ज़रूर ट्राई करें और मुझे ज़रूर बताएं कि आपके वड़े कैसे बने हैं। एक वड़ा मैं आपको तोड़ के बता रही हूँ कि कितना क्रिस्पी बना है और बिल्कुल भी चिपचिपा नहीं है। ये देखिए।
और इसे आप जब हरी चटनी के साथ खाएँगे तो क्या कहना है, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।